आज हम इस वीडियो थर्टीन बी में एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट टू का question number one, question two, question three and question number four solve करेंगे। बात करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन की। इसमें हम लिख देते हैं एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट टू। बात करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन की। Find the number of lines of symmetry for each of the following shapes. ठीक, तो इस तरह से आपको इन शेप्स की numbers of line symmetry lines आपको फाइंड आउट करनी है। तो कैसे करना है देखते हैं, इसको वन बाई वन सॉल्व करते हैं। देखो जैसे ए है, अब ये क्या है, स्क्वायर है। अब इसमें नंबर ऑफ लाइंस कितनी है, देखो एक तो ये होगी नंबर ऑफ लाइंस, एक ये होगी, दो हो गए, एक ये थ्री, एक ये फोर, तो कितनी होंगी फोर। नंबर ऑफ लाइंस कितनी होंगी सिमेट्री इसमें फोर होंगी। बी की बात करते हैं, इस फिगर में भी सेम है, वन टू थ्री फोर, कितनी है four. Number of symmetry of lines four है। सी इसमें भी one two three four, four. इसमें कितनी हुई, ये फिगर जो है इस फिगर में एक डॉल है, इस तरह से इसमें ओनली वन होगी, इसमें कितनी होगी वन। ठीक, बात करते हैं ई की, इसमें कितनी होंगी। अब इसमें आपको फाइंड आउट करने हैं कि इसमें कौन कितने हैं, one two three four five six, तो इस तरह के फिगर में ओनली सिक्स होंगी, वन टू थ्री, थ्री तो ये होगा सही है, और एक फोर फाइव और सिक्स, तो कितने होंगे सिक्स। एफ कौन सा, ये वाला, इसमें कितनी होंगी, जो एफ है इसमें कितनी होंगी, इसमें फोर होंगी, इसमें भी फोर, क्योंकि इसमें क्या है, इसमें जैसे हाँ फोर कैसे होंगे देख लेते हैं इसको। एक तो ये, एक ये, दो थ्री और फोर, कितनी फोर होंगी। इसमें कितनी होंगी, इसमें कोई नहीं होगी, जीरो होगी। कितनी होगी जीरो, क्योंकि इसमें लाइंस ऑफ सिमेट्री है ही नहीं। ये ओम है, इसमें भी नहीं है, जो फिगर है ये वाला, इसमें भी लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं है। ठीक है, बात करते हैं आएगी, तो इसमें कितनी होगी, एक तो यहाँ से दो तीन और चार, इसमें ओनली थ्री होंगी, सॉरी फोर नहीं थ्री होंगी, इसमें कितनी होंगी थ्री। इस तरह से करना है। अगर कोई डाउट हो तो क्वेश्चंस पुटअप कर सकते हैं, इसमें कोई ऐसा बात नहीं कि मैं आप क्वेश्चंस ना एक्सप्लेन करूं, अगेन कर सकता हूं। ठीक है, question number two, question number two आपको होमवर्क में सॉल्व करना है। सिंपल क्वेश्चन है, इसलिए मैंने होमवर्क में दिया आपको। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में है कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल। ठीक, शेप दी है, रफ फिगर दिया है और number of lines of symmetry बतानी है कि कितनी।
ठीक, जैसे क्वेश्चन थ्री का पार्ट नंबर फर्स्ट दिया इक्विलेटरल ट्रायंगल। आप जानते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल वो ट्रायंगल होता है जिसकी ऑल साइड्स इक्वल होती हैं। तो इसमें कितनी है, एक तो एक ये है, टू थ्री, इसमें number of symmetry lines three हैं। स्क्वायर की बात करते हैं तो स्क्वायर कैसे बनता है, इसमें ऑल साइड्स इक्वल होती हैं, यानी फोर साइड्स इक्वल होती हैं। ठीक, तो इसमें क्या है देखते हैं इसको, स्क्वायर ही हो गया। हाँ चलो पहले हम चेक करते हैं, फिगर्स ड्रा कर लेते हैं। रेक्टेंगल ऐसे बनता है, इसमें अपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं, और आइसो इसके ट्रायंगल वो ट्रायंगल होता है जिसमें ओनली टू साइड्स इक्वल होती हैं, एनी टू साइड्स, यानी कि ये साइड्स इसके इक्वल होगी, ये साइड नहीं होगी। रोम्बस वो होता है जिसमें ऑल साइड्स इक्वल होती हैं लेकिन कुछ इस टाइप का होता है ऐसे। सर्कल आप जानते हैं, बहुत अच्छे से हमने आपको ये टॉपिक भी आप कराया है सर्कल का, इस तरह से होता है। स्क्वायर में, स्क्वायर्स में नंबर ऑफ सिमेट्री लाइंस कितनी होती हैं, देखो एक ये, एक तो ये होगी, होगी ना, और एक हो गई, दो हो गई, तीन हो गई, चार, तो एक दो तीन और चार, कितनी, फोर। ठीक है, इसका नाम दे दो यहाँ एल वन, ये number of symmetry lines L one, L two, L three. ठीक है, रेक्टेंगल की बात करते हैं तो रेक्टेंगल ओनली टू होती हैं, एक ये और एक ये, तो एल वन और एल टू, तो इसमें टू। आइसोस्केल्स ट्रायंगल्स में, आइसोस्केल्स जो ट्रायंगल्स होता है उसकी बात करते हैं हम लोग, तो आइसोस्केल ट्रायंगल में ओनली वन होती है, कितनी होती है, वन, ये वही होती है, इसका नेम दो एल वन, ओनली वन होती है। रोम्बस में टू होती हैं, एक तो ये और एक एल वन और ये एल टू, यानी कि दो। हाँ, अब स्क्वायर की बात करते हैं। स्क्वायर एक ऐसा फिगर होता है जो जिसमें infinite number of symmetry lines draw कर सकते हैं, इन्फिनाइट, कोई इसकी लिमिट ही नहीं होती है। तो क्योंकि आप यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, लेकिन वो जो भी number of symmetry lines draw करेंगे वो सेंटर से होके जाना चाहिए, सेंटर से पास होनी चाहिए। ठीक है, तो इसमें इन्फिनाइट लिखो, क्या इन्फिनाइट, अनगिनत, बहुत सारी, कोई लिमिट ही नहीं होती है, अनलिमिटेड। ठीक, तो क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ कंप्लीट होता है। क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर फोर, तो क्वेश्चन नंबर फोर थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। फोर को हम लोग सॉल्व करेंगे वन बाई वन जैसे करते हैं चले आए हैं, ठीक है। लिखा है can you draw a triangle with, तो ट्रायंगल्स मीन्स तो आप समझते हैं, सब लोग समझते हैं ट्रायंगल्स मीन्स होता है जिसमें थ्री साइड्स होती हैं। कितनी होती हैं? थ्री साइड्स होती हैं। अब इसके टाइप्स होते हैं, ठीक है, एंगल के बेस पे और साइड के बेस पे। लेकिन हम जो यहाँ जो भी बात कर रहे हैं वो साइड्स के बेस पे बात कर रहे हैं, एंगल के बेस की बात नहीं कर रहे हैं अभी हम, ठीक है। तो exactly one line of symmetry, तो वन लाइन ऑफ सिमेट्री कब होती है तो आपको ये देखना है। तो यस यहाँ लिखो, यस हाँ होती है। कब होती है? आइसोस्केल्स ट्रायंगल में। Iso iso scales isosceles triangles जो होते हैं उनमें वन लाइन ऑफ सिमेट्री होती है। क्लियर? आप समझते जाना टॉपिक को जो हम समझा रहे हैं आपको, हाँ कंफ्यूज नहीं होना है आपको, ठीक। तो इसमें ये साइड्स इसके इक्वल होती है, यानी टू साइड्स, और यहाँ से लाइन ऑफ सिमेट्री होती है, तो उसको एल वन ऐसे। Exactly two lines of symmetry, two lines symmetry किसी एंगल में होती ही नहीं है। तो no such triangle can not be, ऐसा कोई एंगल होता ही नहीं जिसमें टू लाइंस ऑफ सिमेट्री हो, या तो वन होगी या थ्री होगी या नहीं होगी, टू नहीं होती है बहरहाल, समझ गए। Exactly three lines of symmetry तो यस हाँ होती हैं। कब होती हैं, किस केस में होती हैं, तो आप यहाँ लिखेंगे yes equilateral, equilateral triangle, equilateral triangle में थ्री लाइंस ऑफ सिमेट्री होती हैं। कैसे होती हैं इसको हम देख लेते हैं। तो आप सब जानते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल वो ट्रायंगल होता है जिसमें ऑल साइड्स इक्वल होती हैं। क्या होती हैं? इक्वल। ये साइड्स, ये साइड्स और ये साइड, ऑल साइड्स इक्वल होती हैं। क्लियर? इसमें क्या है, एक लाइन यहाँ से ड्रॉ करेंगे, यहाँ से इसको एल वन, यहाँ से ये इस साइड का और इस साइड का सिमेट्रिक होगा। अगर यहाँ से ड्रा करें तब भी ये सिमेट्रिक हो जाएगा, और यहाँ से ड्रा करें अगर हम लोग एक लाइन्स इसके सेंटर यहाँ से, तो ये भी एक सिमेट्रिक हो जाएगा। यस होती हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल में। नो लाइंस ऑफ सिमेट्री, ऐसी कौन सा ट्रायंगल होता है जिसमें कोई साइड से सिमेट्री नहीं होती है, तो वो हम जानते हैं वो होता है स्केलन ट्रायंगल। ऐसा ट्रायंगल जिसमें कोई भी साइड्स इक्वल नहीं होती, अनइक्वल होती है। अगर एक फाइव सेंटीमीटर है तो दूसरी सिक्स होगी और थर्ड सेवन सेंटीमीटर होगी। समझ गए? इसका फिगर कुछ ऐसा होता है, ये अगर ये फोर है तो ये सेवन होगी और ये सिक्स होगी। समझ गए आप लोग? हाँ, तो क्वेश्चन नंबर फोर हमने कंप्लीट किया, question one two three four. और कल हम question number five six seven इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और ये इस एक्सरसाइज को एंड करेंगे, ठीक। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। और एक बात और जो मैं कहता हूँ लास्ट में वीडियो के, कि वीडियोस को ज़रूर देखें, बिना वीडियोस के देखे नोट्स को नोट ना करें। अगर आप लोग ऐसा करते हो तो आपके कुछ नहीं समझ में आएगा, आप अच्छा ऑब्टेन नहीं कर सकते, अच्छे मार्क्स ऑब्टेन नहीं कर सकते। और ऐसा हुआ है, अभी जो हाफ ईयरली एग्जाम हुए थे मोस्टली स्टूडेंट्स के साथ ऐसे हुआ है कि लिया और बस सर हाँ काम पूरा, हाँ काम पूरा है बस। लेकिन ऐसा नहीं करना है आपको, पहले वीडियोस को देखनी है, समझना है, तब नोट करना है। मैं हर वीडियो के लास्ट में यही बोलता हूँ, ठीक। दूसरी बात यह है कि असाइनमेंट, जो असाइनमेंट मैं दूँ वो असाइनमेंट इंपॉर्टेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहता है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है वो। अगर आप असाइनमेंट करते हैं, मेरे नोट्स को अच्छे से नोट करते हो, सम वीडियोस को देखते हो, तो बहुत अच्छे मार्क्स आप ऑब्टेन कर सकते हो। तो मेरी कोशिश है कि आप लोग अच्छा करें और फर्स्ट टाइम, ठीक। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you, bye.